Hi guys, welcome to my Gharelu nuskhe channel. आज मैं आपको बताऊंगी अखरोट को नियमित खाएं या अखरोट के बारे में इसके फ़ायदे जानेंगे और इसे क्यों खाना ज़रूरी है, चलिए जानते हैं। अखरोट का नियमित सेवन अत्यंत बहुत लाभदायक है। अखरोट एक ऐसा मेवा ही नहीं बल्कि एक उत्तम औषधि भी है। यह हमारे शरीर के कई रोग भी दूर करता है। इसके सेवन से स्मरण शक्ति बढ़ती है, आँखों की ज्योति बढ़ती है और खून की लाली भी बढ़ती है। बच्चों की बुद्धि के विकास के लिए यह यह तो एक उत्तम दवा के रूप में साबित हुआ है। इसके सेवन से बच्चों की बुद्धि तीव्र होने लगती है। अखरोट खाकर ठंडा पानी पीने से कुछ दिनों में पथरी निकल जाती है, यदि किसी को पथरी है तो। अखरोट को गर्म पानी के साथ पीसकर नाभि पर लेप करने से पेट के मरोड़ दूर होते हैं। अखरोट के छिलके की राख बनाकर या दंतमंजन बनाकर दांतों पर रगड़ने से दांतों में चमक बढ़ती है, खून मवाद आना बंद हो जाता है। अखरोट खाने से जी मचलना भी दूर होता है। गर्भवती स्त्रियों के लिए यह एक उत्तम औषधि माना जाता है। कच्चे अखरोट के दूध की मालिश से त्वचा में निखार आता है, त्वचा पर फोड़े फुंसी भी नहीं होते हैं, अगर है तो वो ख़त्म हो जाते हैं। पचास वर्ष से अधिक आयु वाले को प्रतिदिन तीन अखरोट पाँच बादाम के साथ खाने चाहिए। इससे वृद्धावस्था में नवशक्ति का संचार होता है तथा स्मरण शक्ति भी बढ़ती है। शरीर पर अधिक फुंसियाँ निकलने पर सुबह शाम तीन तीन अखरोट दूध के साथ सेवन करें। चंद दिनों में ही फुंसियाँ जड़ से गायब होने लगेगी। बच्चों को रात्रि में अखरोट खिलाने से उन्हें नींद अच्छी आती है तथा बिस्तर पे भी वे पेशाब नहीं करते हैं। ऐसी ही जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।